नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RANDHIR KUMAR। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel technical Randhir. दोस्तों आज के इस Video में हम बात करने वाले हैं उत्क्रमित high school plus two school में पहली बार नियुक्ति होंगे प्रधानाध्यापक, यानी छियालीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति के बारे में हम आज इस Video में बात करने वाले हैं। तो मेरे सामने हमारे सामने पेपर कटिंग पड़ा हुआ है जो प्रभात खबर का है। ये पेपर प्रभात खबर का पेपर कटिंग आप पढ़ना चाहते थे, हमारे Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप टेलीग्राम को ज्वाइन होजिए और वहाँ से पेपर कटिंग को आप आसानी से पढ़ सकते हैं। चलिए Video को आप शुरू करते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है उत्क्रमित high school plus two school में पहली बार नियुक्ति होंगे प्रधानाध्यापक। छियालीस हज़ार नौ सौ सत्ताईस प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति का प्रस्ताव बीपीएससी को भेजा गया है। तो देख सकते हैं बीपीएससी को भेज दिया गया है। दो हज़ार नौ के बाद उत्क्रमित चौंसठ सौ इक्कीस माध्यमिक और प्लस टू स्कूल में प्रधानाध्यापक और प्रधान प्रधान प्राथमिक स्कूल में चालीस हज़ार पाँच सौ छः प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति के, के लिए बिहार लोक सेवा आयोग के अधियाचना सोमवार को भेज दी गई। अब बीपीएससी परीक्षा के जरिए इन रिक्त पदों पर चयन करेगा, यानी बीपीएससी परीक्षा के जरिए इन पदों को रिक्त पदों पर चयन किया जाएगा। इसके बाद उनकी नियुक्ति की अनुशंसा शिक्षा विभाग भेजा भेजेगा। दोनों पदों के लिए अलग अलग परीक्षा होगी बीपीएससी के इन सत्रह पेज, यानी देख सकते हैं आपको। और उनका वेतन कितना होगा तो आप आसानी से यहाँ पे देख सकते हैं। प्रधानाध्यापक का मूल वेतन पैंतीस हज़ार रुपये होगा। जानकारी के मुताबिक प्रधानाध्यापक का मूल वेतन पैंतीस हज़ार रुपये तय किया गया है। महंगाई और दूसरे भत्ते जोड़ने के बाद इनका वेतन पचास हज़ार के आसपास आंका गया है। प्रधान शिक्षक का मूल वेतन तीस हज़ार पाँच सौ आंका गया है, क्योंकि विभिन्न भत्ता आदि के जोड़कर चालीस हज़ार का आसपास होगा इनका वेतन। यानी प्रधानाध्यापक का मूल वेतन पैंतीस हज़ार रुपये और भत्ता और महंगाई को जोड़कर उनका वेतन पचास हज़ार के आसपास, और प्रधान शिक्षकों का वेतन तीस हज़ार पाँच सौ और उसे भत्ता आदि को जोड़कर उनका वेतन चालीस हज़ार के आसपास होगा। तो आप देख सकते हैं प्रधानाध्यापक को मिलेंगे विशेष अधिकार। चौधरी शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि स्कूल में अनुशंसा लाने के लिए प्रधानाध्यापक को विशेष अधिकार दिए जाएंगे। शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसके अलग अलग अधिसूचना जारी की जाएगी। बीपीएससी के जरिए स्कूलों में प्रधानाध्यापक और प्रधान शिक्षक के नियुक्ति होने के स्कूल में गुणवत्ता में सुधार होगा। तो आप देख सकते हैं एक और अपडेट निकल के आई हमारे सामने, जो प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति पत्र फरवरी में। तो आप देख सकते हैं प्राथमिक स्कूल की नियुक्ति जो फरवरी में किया जाएगा। फरवरी के अंतिम हफ्ते में चयनित प्राथमिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांट दिए जाएंगे। शिक्षा विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र जारी कर दिया है। फरवरी के तीसरे हफ्ते तक अभ्यर्थियों को शैक्षणिक और प्रशिक्षण के प्रमाण पत्रों को जांच कर पूरी कर ली जाए। अपर मुख्य सचिव संजय कुमार अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा कि 28 जनवरी 28 जनवरी तक काउंसलिंग निपट जाएगी। अगर सत्यापन में देर हुई तो जिला शिक्षा पदाधिकारी जवाबदेही माना जाएगा। यही फ्रेंड्स तो एक अपडेट था। तो आशा करता हूँ कि ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी। अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह Video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिए सबसे पहले Video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट Video नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, बाय।